अब देखते हैं कि दो जो matrix हैं उनका हमें एडिशन फाइंड करना है। तो जाहिर है अभी पहले तो ये हमें बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि एडिशन कैसे होता है matrix का, बट फिर भी एक बार जस्ट अगर किसी को कोई अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो बस उनके लिए है, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। One two three four three seven eight six eight seven. अब ये एडिशन क्या होता है कि इस एडिशन हम उसी क्या कर सकते हैं जो जिसमें दोनों matrix सेम ऑर्डर के होने चाहिए। इसका जो टू बाई टू है और इसका भी टू बाई टू है। तो अब यहाँ पे जो इसका कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट है one three two seven three eight four seven, तो ये सारे ऐड हो जाएंगे और रिजल्टिंग matrix हो जाएगा। One three four two seven nine और three eight eleven four seven eleven, तो ये हमारा रिजल्टिंग matrix हो गया। तो इसको एडिशन, तो subtraction भी वैसे ही होता है, हाँ मल्टीप्लिकेशन और डिफरेंट है। हाँ तो अब यहाँ पे क्या है कि हम एडिशन वाला, तो यहाँ पे मैं पूरा complete प्रोग्राम नहीं लिखूँगा क्योंकि कोई फ़ायदा है नहीं बिना मतलब का, क्योंकि बस कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए, क्योंकि आपको फाइनली ये लिखना है तो बस कॉन्सेप्ट समझ में आ जाना चाहिए। यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले हम यहाँ पे मैं डिफरेंट ले रहा हूँ हमेशा, मतलब मोस्टली जो बुक में है एग्जाम्पल चाहे कुछ में, तो उसमें स्क्वायर matrix का जिक्र है, तो उसमें जैसे three by three two by two, तो उसमें क्या होता है थोड़ी सी कन्फ्यूजन रो कॉलम का हो जाता है, इसलिए मैं डिफरेंट ले रहा हूँ ताकि हम डिस्टिंग्विश कर सकें चीज़ों को। तो यहाँ पे क्या है कि थ्री इंटू फोर, यहाँ पे कॉलम मेरा फोर है और रो थ्री है, नंबर ऑफ थ्रीज, तो यहाँ पे इसलिए जे मेरा फोर है, आई यहाँ पे थ्री है। यहाँ पे मैंने स्कैन किया और मैट है, जैसे सपोज कि दो मैट्रिक के इनपुट लेने हैं, तो यहाँ पे इसके पहले मैंने एक प्रोग्राम में लिख दिया कि please enter the data of first matrix या please enter twelve elements of a first matrix, क्योंकि थ्री बाई फोर है, अगर two by six two by two है तो फोर एलिमेंट हो गया टोटल। तो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कैसे करते हो। उसके बाद मैंने क्या हुआ, matrix ए में ये डेटा स्टोर कर दिया, एक बार कर दिया। अब क्या है कि दोबारा से फिर एक बार और हमें ये लिखना है, क्लियर, यानी कि ये जैसे ख़त्म हो गया तो हमने दोबारा से यही प्रोग्राम लिखने हैं। तो या तो आप ये लिख सकते हो या फिर इन सारे को आप एक व्हाइल लूप के अंदर लिख दो दो बार, तो सही हो जाएगा। और उसमें फिर कंडीशन लिख सकते हो आप, आ, नहीं वो जो व्हाइल लूप, व्हाइल लूप क्या होगा कि आई हमारा क्या हो जाएगा वन और टू, व्हाइल लूप के थ्रू कर सकते क्या इसको, क्योंकि मैट ए जे और मैट नेम चेंज करना पड़ेगा, नहीं व्हाइल लूप नहीं कर सकते, वो थोड़ा सा डायनेमिक का कॉन्सेप्ट आ जाएगा। नहीं, अभी आपको दोबारा से फिर अब क्या है कि दूसरे matrix का इनपुट लेना है, तो उसके लिए फिर से आपको ऐसा ही लूप एक और बार लिखना पड़ेगा, ये नेस्टेड लूप, और उसमें यहाँ पे मैट बी हो गया, मैट सी जो भी है, और उसको स्कैन करके रखना है, तो वो स्टोर हो गया। अब क्या है फाइनल हमारा जो पार्ट आता है वो एडिशन का। तो एडिशन में हम क्या करेंगे, जैसे एक ये लूप हो गया, फिर एक ये भी लूप हो गया, ये जे वाला पार्ट हो गया, ये ए वाला पार्ट हो गया, इसके अंदर हमने आया। अब क्या है कि एक तीसरा matrix हमने जो कि ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया है सेम ऑर्डर का, अगर ये थ्री बाई फोर है तो हमारा जो डिक्लेरेशन होगा वो इंट Mat A three by four comma यहाँ पे मैट बी थ्री, यहाँ पे थ्री और four comma mat R result three by four. ये हमें पहले से डिक्लेयर करना पड़ेगा और ये जो हम एडिशन है इसमें हम स्टोर करेंगे। तो अब यहाँ पे क्या लिखेंगे कि मैट आर इसका I of J is equal to mat A I of J I I J plus mat of B I com I और जे, और यहाँ पे सेमी कॉलन, और ये हमने क्लोज कर दिया। तो ये क्या होगा, यही लाइन हमारा क्या होगा, एडिशन के लिए यूज हो रहा है। और बाकी जब ये सारा कंप्लीट होगा तो दोबारा से फिर आपको यही लूप लिखना है और वहाँ पे यहाँ पे स्कैन की जगह पे क्या प्रिंट यूज़ करना है, प्रिंट एफ, और यहाँ पे मैट आर प्रिंट करना है। मेरा ख्याल से क्लियर हो जाना चाहिए, कोई भी कंफ्यूजन। ध्यान रहे कि ये प्रोग्राम बहुत मतलब लॉन्ग होगा, क्योंकि उसमें टोटल कितने लूप होंगे, अगर ये एडिशन अगर दो matrix का है तो एक बार लूप ये हो गया, यानी कि एक एक दो फॉर लूप हो गए फर्स्ट के लिए, फिर एक बार दो और लूप होंगे दूसरे मैट्रिक को स्कैन करने के लिए, टोटल लूप्स, ताकि मतलब अगर कंफ्यूजन ना हो तो टू लूप यहाँ पे scan F for first matrix, फिर यहाँ पे two loops scan F for for second matrix, और उसके बाद फिर two loops for addition and then two loops again for printing. तो यानी कि टोटल जो आपके प्रोग्राम होंगे उसमें एट लूप्स होगा। एक और बात यहाँ पे बस ऑप्शनल है, उतना कोई अर्जेंट नहीं है, मतलब देखना अगर बता देता हूँ। इसमें क्या है कि जैसे हम यहाँ पे फॉर यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे फॉर यूज़ कर रहे हैं, और यहाँ पे फिर क्या है कि जैसे नहीं यहाँ पे यूज़ किया हमने फॉर, फिर यहाँ पे तो यानी कि इस फॉर का जो बॉडी में कितने लाइन है, बस एक ही तो पार्ट है ना, बस एक ही लाइन है उसका जो इनसाइड बॉडी। फिर ये जो फॉर लूप है इसके अंदर भी हमारा एक ही बॉडी है, तो यानी कि ये दोनों हम स्किप कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इस पे जो वर्क कर रहा है इसके लिए एक ही, मतलब अगर कोई भी हमारा कंडीशनल या कंट्रोल वाला ये जैसे फ्लो हो गया, लूप हो गया, अगर उसके ऊपर मतलब अगर इसका एक बॉडी पार्ट होगा जो कि पैरेंथेसिस में, अगर वो एक ही लाइन का है तो हम ओमिट कर सकते हैं। ये जो ये पैरेंथेसिस जो नहीं सॉरी ब्रेसेस जो है और तो ये हमारा इस पर एप्लीकेबल होगा, अगर दूसरा लाइन होगा तो उस पर एप्लीकेबल नहीं होगा। उसी तरीके से इस लूप का भी हमारा कोई सिग्निफिकेंस नहीं है क्योंकि एक ही लूप है, तो ये भी हम ओमिट कर सकते हैं। तो ये जो प्रोग्राम है हमारा, और इसको हमें मतलब क्लियर छोटा दिखेगा फॉर, और दोबारा से हमने बस थोड़ा सा स्पेस दे के फॉर, तो इसमें आई वाला पार्ट, इसमें जे वाला पार्ट और इसमें स्कैन एफ वाला पार्ट। तो ये हमारा तीन लाइन में हम स्कैन कर सकते हैं, तीन लाइन में दूसरे का स्कैन कर सकते हैं, यानी कि छः लाइन हो गया। और फिर तीन लाइन में हम एडिशन कर सकते हैं, तीन लाइन और हो गया यानी कि नाइन, और तीन लाइन में हम प्रिंट करेंगे, यानी टोटल हमारा ये जो है ऑपरेशन जो एग्जीक्यूशन है अपार्ट फ्रॉम जो सिंटेक्स है हेडर फाइल्स ट्वेल्व लाइन में ही हो जाएगा। अदरवाइज ये कितना वन टू थ्री फोर और कितने लूप हैं एक चार, तो यानी कि फोर इंटू फोर यानी कि sixteen line, twelve plus sixteen, twelve, twenty eight lines होंगे। और अगर हम ये अवॉइड करते हैं ब्रेसेस तो हमारा ट्वेल्व लाइन में हो जाएगा। तो बस अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप जैसे करो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस डन।